एक बार मैं चेक कर लेता हूँ, लाइव है ना पक्का? चलो ठीक है, ऑडिबल है? हाँ जी, एवरीथिंग ओके, सब बढ़िया है। हेलो एवरीवन, नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल banking wallah पर। नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। मुझे लगता है आजकल यार maths की क्लास को किसी की नज़र लग गई है। कल भी मेरी पेड क्लास खराब हो गई और मतलब आज मेरी यूट्यूब क्लास में थोड़ा सा इश्यू आ गया। 10-11 मिनट तक मैं फ़ोन पे टीम से बात कर रहा था और फाइनली मुझे लगता है कि स्टार्ट हुई है क्लास। तो मेरे को लगता है कि यार आजकल ना maths की क्लास में दिक्कत ज़्यादा होने लगी है। कोशिश पूरी की जाएगी बच्चे आपका समय बिल्कुल बर्बाद ना हो। 10 बजे मतलब 10 बजे, क्योंकि वो 1 मिनट 2 मिनट जितने ऊपर होते हैं ना वो पेन करते हैं बहुत ज़्यादा। तो मेरा मकसद तो यही है कि भाई जितना टाइम से हम लोग क्लास शुरू करें उतना ज़्यादा अच्छा होगा। वापस स्वागत है आपका स्वर्णयुग क्लास नंबर 18 में, जहां पर आज मैं लेकर आया हूं, जैसे कि मैंने आपको बोला था कि अर्थमेटिक और di को साथ साथ लेके चलेंगे। जैसे लगातार 2 दिन हमने प्रॉफिट लॉस और डिस्काउंट पढ़ा तो di बीच में छूट गया था, हमें लगा कि यार इस टॉपिक की इंपॉर्टेंस सबसे ज़्यादा है, तो line graph di आज हम लोग लेकर आएंगे line graph. और अच्छी बात पता है क्या है, आज rbi assistant और LIC special को टारगेट करके क्लास होने वाली है कि भाई क्लरिकल का एग्जाम है, ये पीओ का एग्जाम, ऐसे समझ लो। तो जितने भी 2023 में अपकमिंग में एग्जाम है उनको टारगेट करके ये क्लासेस होने वाली है। तो एक बार जल्दी से वीडियो को शेयर कर दीजिए। मैं हालांकि कमेंट भी आपके देख पा रहा हूं, एक मिनट रुक जाओ, शेयर कर दो फटाफट से, फिर बच्चे स्टार्ट करते हैं क्लास, क्योंकि कुछ बच्चे ऐसा होगा ना जैसे क्लास जितना डिले हुई होगी वो थोड़ा सा, एक मिनट रुक जाओ, एक मिनट रुक जाओ, एक बार शेयर कर दो आप लोग, सब लोग शेयर कर दो बच्चे। चलो ठीक है, good morning, good morning, good morning सभी को, गुड मॉर्निंग, नमस्कार, स्वागत है। शुरू करते हैं आज की क्लास। Line graph. Line graph में मैंने आपको बोला कि 5 नंबर 3 मिनट में, तो कैसे line graph में क्वेश्चंस आएंगे, कैसे डिकोड करना है, कैसे अप्रोच रहेगी, आप काफी कुछ सीखने वाले हैं। शुरू करता हूं। सबसे पहला मोटिवेशन, मैं अक्सर यही मोटिवेशन बोलता हूं कि मोटिवेशन कुछ है ही नहीं, this is the motivation कि find out that only one and one reason to study. भाई वो एक रीजन फाइंड करो पढ़ने का, क्या है वो रीजन। अगर वो रीजन मिल गया तो मेरे को नहीं लगता कि रोज मोटिवेशन की जरूरत है, वो मोटिवेशन होना चाहिए। और मैंने कुछ पॉइंट्स लिखे हैं कि अगर आप गरीब हो तो भाई पढ़िए, मेहनत करिए, लेकिन आपको लगता है कोई आपकी बात नहीं सुनता है तो study hard and prove your knowledge, हर कोई सुनेगा। आज आपके साथ कोई खड़ा नहीं, आपका हर कोई मजाक बना रहा है, अगर कोई मजाक बनाता है तो study hard and become powerful, आप पावरफुल बन जाओगे, हर कोई आपका मजाक कैसे बना पाएगा, हिम्मत है किसी की जो कुछ बोल दे।
अगर आपको लगता है कि लोग आपके साथ रहना पसंद नहीं करते, आपको छोड़ के जा रहे हैं, study hard and become hard pillar so that everyone take your support. मेहनत कीजिए, ऐसे हार्ड पिलर बन जाइए, हर कोई आपका सपोर्ट लेना चाहेगा। चलिए शुरू करते हैं। बस मैं एक ही बात बोलता हूं बार बार और बार बार कि क्यों पढ़ना है आपको, सिर्फ नौकरी लेनी है, क्यों पढ़ना है भाई आपको? एक बार वो रीजन निकाल दीजिए, उसके बाद आपको जीवन में कभी मोटिवेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी। शुरू करते हैं। आज हम लेकर आए हैं सबसे पहली DI line graph. Line graph देखेंगे आप, बहुत मजा आएगा। देखिए सबसे पहले line graph को समझना है क्या। line graph हो, बार ग्राफ हो, कोई भी ग्राफ हो, मैंने आपको शुरू में ही बताया था कि कोई भी डेटा इंटरप्रिटेशन का मतलब है कि डेटा को डिकोड करना है, डेटा को इंटरप्रिटेट करना है ना, सही कह रहा हूं, डेटा को एनालिसिस करना है। तो ये सब नाम थे। अब वो डेटा किसी की भी फॉर्म में हो सकता है, वो डेटा टेबल की फॉर्म में हो सकता है, वो डेटा बार की फॉर्म में हो सकता है, वो डेटा लाइन की फॉर्म में हो सकता है, पाई की फॉर्म में हो सकता है। तो I am just telling you the different different types of क्या ग्राफ। जो ग्राफ है उसकी डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स क्या क्या हो सकती हैं। टेबल के बारे में हम पढ़ चुके हैं, बार हमने पढ़ा है। Now it's a time for the line, then we will discuss pie. Start करें, are you ready? चलिए पहला di आपके सामने। अब देखिए ध्यान से, सबसे जरूरी होते हैं बच्चों इसके इंस्ट्रक्शन, वहीं पर हम लोग मात खा जाते हैं। इंस्ट्रक्शन को ध्यान से आराम से देखिए, ठीक है, बहुत आराम से देखिए और मजा आएगा आपको समझने में, चीजें आएंगी कि इंस्ट्रक्शन में क्या कहना चाह रहा है क्वेश्चन, कि study the bar chart given below, answer the following question. Max to max 3 minute लगेगा and you will be able to solve. एक बार सीख लो मेरे साथ कि बार चार्ट में क्या है, total number of viewers in, इसका मतलब क्या होता है, इन 100, कि जो व्यूअर्स हैं वो 100 में गिवन है, और परसेंटेज ऑफ मेल व्यूअर्स, भाई व्यूअर्स बेसिकली आप व्यूअर्स को देखने वाले, तो टोटल व्यूअर्स गिवन है और उसमें मेल व्यूअर्स का परसेंटेज है out of total viewers in 5 different web series. तो 5 वेब सीरीज हैं, एक वेब सीरीज, 2 वेब सीरीज, 3 वेब सीरीज, 4 और ये 5। अब जल्दी से डिकोड कर लेते हैं, फटाफट से आइए। टोटल व्यूअर्स गिवन है, तो आपने कहा व्यूअर्स मतलब ब्लू कलर से गिवन है, ये, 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 ये और ये। 100 का मतलब हो गया, आपने कहा कि व्यूअर्स हमारे क्या हो गए, 100 लगा दो, मतलब 8000, 4500, 12000, 9000, 7500। How's that? अब आपसे बोला जा रहा है कि आपको मेल परसेंटेज गिवन है, तो 60% गिवन है मेल, 60% मतलब 8 6 48, तो फीमेल कितना हो जाएगा 3200।
How's that? ऐसे ही आपने कहा इसके मेल कितने हो जाएंगे, तो 45 का 4 गुना 1800 और माइनस करेंगे तो फीमेल हो जाएंगे 2700, सिंपल। अब आपने कहा इसके मेल कितने हो जाएंगे, 75% तो फीमेल 25% 3000, ये 9000। डिकोड करना है सिर्फ। आपने कहा 60%, आपने कहा इसके मेल 9 6 54 और फीमेल 40% 3600। लास्ट वाले को देखो मेल कितना हो जाएगा और फीमेल, तो 40% 4 पंजे 20, 28 और 2 3000 फीमेल। इतना क्लियर हुआ किसी को? मैक्स टू मैक्स 1 से 2 मिनट लगा एंड it's completely decode. ये पूरा डिकोड हो गया। एक बार हाँ या ना बोलिए सर, थम्स अप एक बार, सारे के सारे बच्चे क्लियर हो गया। ये अब फास्ट एक बार वीडियो को बच्चे शेयर कर दें सारे के सारे बच्चे। Done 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 done, ठीक है। अब आप मुझे बताएंगे कमेंट सेक्शन में सर कितना वक्त लगा इसको डिकोड करने में। वक्त बहुत कम लगा होगा मेरे हिसाब से, क्योंकि मैं आपको एक बात बोल रहा हूँ कि line graph अगर आज आपने सीख लिया तो एग्जाम उड़ा के आओगे, गारंटी है। थोड़ी कैलकुलेशन अच्छी करनी है और कुछ नहीं। बच्चों क्लियर हो गया सभी को? अब इसको चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो या फिर नोट कर लीजिए, इसको नोट कर लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट, जो मन में आए वो कर लो। 1 मिनट 1.5 मिनट बच्चे लिख रहे हैं। पहला क्वेश्चन अब धाएं धाएं उड़ाएंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने, स्टार्ट टाइमर के साथ शुरू कर लो। चलो पहला क्वेश्चन देखिए कि फीमेल वॉचिंग बी और C, what percent total viewers E। अब फीमेल वॉचिंग बी और सी, तो फीमेल आपने कहा दादा कि बी और सी की फीमेल कितनी है, कौन बताएगा बी और सी की फीमेल? ग्राफ पकड़िए, बी और सी की फीमेल से काट दो। तो आपने कहा सर बी में फीमेल है आपकी 2700 और सी में फीमेल है 3000, तो फीमेल हो गई आपकी 5700। कितना percent total viewers of E, total viewers of E 7500 into 100, 3 से काटा 19 बार, 3 से काटा 25, 25 से काटा 4, 19 4 जा। rbi assistant का लेवल है बच्चों, as it is, this is as it is RBI assistant. मैं फिर कहूंगा जो भी बच्चे rbi assistant को फोकस करके पढ़ रहे हैं, इंपॉर्टेंट लेवल आप देख सकते हैं, एज it is level है। क्लियर हो गया? काफी लोगों ने आंसर भी किया है, एक बार थम्स अप कर दें सर, क्लियर है, thumbs up, RBI assistant done. अगला क्वेश्चन देखिए, मेन क्या था ना बच्चों, मेन आपको इसको फर्स्ट 1 से 1.5 मिनट में इसको डिकोड कर लेना है और बाकी के 2 मिनट में क्वेश्चन उड़ाओगे तो 3 मिनट में आपके 5 क्वेश्चन कंप्लीट, अगर इस स्ट्रेटेजी के साथ जाओगे। अब देखिए अगला क्वेश्चन आप ट्राई खुद कीजिए। चलो स्टार्ट।
Let's try. Male viewers of B और C, female viewers of C और डी। अब जो आपने डिकोड कर रखा था उसको वापस से देखिए। अब क्या कह रहा है, male viewers of B और सी, ठीक है, मेल व्यूअर्स ऑफ बी, तो मेल के बी और मेल के सी, तो 1800 9000, तो कितना हो जाएगा बच्चों 1080, 10,080, मतलब 1800 और 9000। तो ऐसे कर लो, वो 2 0 काट दो कि 90 18, तो ये हो जाएगा 8 9 और 1 10। रेशियो फीमेल व्यूअर सी और डी, फीमेल व्यूअर सी और डी, तो 30 और 36, 66, तो 3 3 9, 3 6 18, 3 दूनी 6, 3 दूनी 6। फर्दर 2 से काट लो, 18 2 से काट लो, 11 ऑप्शन है। मैक्सिमम 30 सेकंड से ऊपर कोई क्वेश्चन जा नहीं रहा होगा मेरे हिसाब से, 30 सेकंड बड़े प्यार से निकल रहा होगा क्वेश्चन। अगला सवाल देखिए, आप खुद ट्राई करेंगे और बोलेंगे सर बहुत ईजी है। चलो उड़ाओ, जल्दी जल्दी उड़ाओ। कमेंट सेक्शन में सबसे तेज जवाब किसका आएगा आइए देखते हैं। चलो शाबाश। मेल वॉचिंग ए और डी। अब देखिए बच्चों क्या कह रहा है कि मेल वॉचिंग ए और डी टुगेदर, तो मेल वॉचिंग ए और डी, तो मेल वॉचिंग ए और डी कहाँ गया देखिए, मेल वॉचिंग ए और डी 4800 और 5400, 4800 और 5400, दोनों को जोड़ लो, 0 0 8 4 12, ये देखो ये हो गया मेल वॉचिंग ए और D. What percent more less than total viewers of C, total viewers of C that is 12,000। तो बस ये 2 0 ये 2 0, अब चाहे तो इसे काट लो, 6 कम 6 6 7 जा 42, 6 दूनी 12, ये इससे कितना कम है, 3 कम है किससे, 20 से, इंटू 100, 20 से हमने काटा 5, यानी 15% कम है। ऑप्शन ये रहा।
तो आप मुझे बताइए सर, rbi assistant का लेवल एग्जाम में आएगा तो di बन जाएगी ना, कोई परेशानी तो नहीं है महसूस हो रही कि सर di नहीं बनेगी? बोलिए सर, इजी लग रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, इंपॉर्टेंट है, ट्राई करेंगे सब लोग, मैक्स टू मैक्स 1 मिनट के आसपास जाएगा। चलो शाबाश, 1 मिनट से भी कम में 40-50 सेकेंड्स, शाबाश, वाह जबरदस्त, बहुत बढ़िया। अब देखिए पहला क्वेश्चन का आंसर इतना जल्दी आ गया, मतलब इस क्वेश्चन का अच्छा लग रहा है देखिए कि यार अब थोड़ा di समझ में आने लगा है बच्चों, अगर मैं गलत नहीं हूं तो। देखिए total viewers of F are 60% more than A, तो ए में कितने बच्चे हैं बच्चों? अब देखिए एफ की अगर मैं बात करूं तो ए में कितने लोग थे हमारे पास 8000, 60% ज्यादा है तो कितना हो जाएगा 60, total viewers 60% more than A, तो ए में 8000 है, 60% यानी कि 8000 में 4800 और जोड़ दो, तो आपने कहा सर ये हो गया 12,800। बोल रहा है कि मेल व्यूवर्स ऑफ एफ, तो यहाँ पर जो मेल व्यूवर्स हैं वो 4800 मोर देन है ई से, तो ई में कितने मेल यूजर थे 40% मतलब 3000 थे शायद, तो 3000 में 4800 ज्यादा है, मेल व्यूवर हो गए 7800, तो फीमेल यूजर कितने हो गए 5000। लेकिन पूछा है कि female viewers user of F और बी, तो 5 ये हुए, और बी में कितने फीमेल यूजर थे, ये देखो बी में हमारे पास कितने 2700, तो 5000 में 2700 और जोड़ लो, आंसर हो जाएगा 7700, that is option number. तो di कैसी लगी सर? rbi assistant में आएगी तो बन जाएगी, एक बार कमेंट कर देंगे सर क्लियर है। अब सब एक बार सारे के सारे बच्चे di clear है, और ये अब फास्ट जल्दी से, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, सब लोग एक बार कमेंट कर दो sir, done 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 done, clear है।
चलिए नेक्स्ट di की तरफ चलते हैं। अगला di, अब आप इसे खुद डिकोड करेंगे और ट्राई करेंगे, मैं आपको 2 मिनट दूंगा, इसको डिकोड करने की कोशिश करेगा। Di बहुत खूबसूरत है, अगेन rbi assistant level. क्या करेंगे बच्चों, बहुत खूबसूरत di है, मजा आएगा। इंस्ट्रक्शन को पढ़िए, एक तरफ आपको एम्प्लॉय गिवन है और एक तरफ आपको percentage of female with respect to male. एक बार डिकोड कीजिए, मैं आपको 2 मिनट दे रहा हूं टाइमर के साथ, ठीक है। चलो हाँ, टाइमर पहले एक बार इसके इंस्ट्रक्शन पढ़ लो, इंस्ट्रक्शन पढ़ लो। चलो टाइमर यहां लगा दिया मैंने, चलो ठीक है, 2 मिनट दे रहा हूं। चलो एक कह रहा कि डेटा क्लियर नहीं है, तो एक काम करो, डेटा क्लियर नहीं है बच्चों, डेटा अगर क्लियर नहीं है आप चेक करो, आप फोन को पूरा जूम कर लो, फुल स्क्रीन मोड पे फोन कर लो।
हो गया। चलिए 2 मिनट दिए बच्चों मैंने आपको। अब जहां जहां आपको कंफ्यूजन हुआ, let's start कि आपको कंफ्यूजन कहाँ हुआ। आइए देखिए बच्चों, मैं फिर बोलूंगा कि मेन है ना आपको इसको डिकोड करना है, उसी पे आप गलती कर रहे हो कि आपको क्या गिवन है कि टेबल में आपको टोटल एम्प्लॉय गिवन है और फीमेल गिवन है विद रिस्पेक्ट टू मेल। अब विद रिस्पेक्ट टू मेल का मतलब ये है कि फीमेल अपॉन मेल इंटू 100। भाई विद रिस्पेक्ट का मतलब तो यही हुआ ना कि फीमेल अपॉन मेल इंटू 100। अब ध्यान से सुनिए, अब आपने क्या कहा सर, एक काम करते हैं ए बी, ध्यान दीजिएगा बड़ा अच्छा ही सवाल था। तो आपने क्या कहा sir, A B C D और ई, हमारे पास एफ, हमने क्या कहा हमारे पास क्या है इस तरीके से, तो टोटल मैंने यहां लिख ली है और इधर मैं क्या कर रहा हूं फीमेल और मेल का रेशियो, या रेशियो कह लो या फिर वैल्यू। तो टोटल तो हमारे पास गिवन है 500, 600, 350, 950, 700 और बच्चे 1200। अब ध्यान देना, थोड़ा आराम आराम से समझाता हूँ। जैसे सपोज कीजिए 150% है, तो 150% का मतलब यही तो हुआ, तो 50 से 3, 50 से 2, तो बेसिकली यहाँ पे आ गया मेल फीमेल का रेशियो 3:2। क्या ये बात क्लियर है बच्चों? मैं फिर बोल रहा हूँ इंपॉर्टेंट है। अब देखिए 3 और 2 यानी कि 300 और 200 सिंपल। अब अगला देखिए, आपने कहा 25% is 1/4, 1/4 का मतलब 1:4 हुआ ना, क्योंकि फीमेल का विद रिस्पेक्ट टू मेल है। अब 4 और 1 5, 5 का मतलब 120। ये देखिए क्यों कंफ्यूजन हो रहा है आपको बताइए ना, आपको डिकोड ही तो करना है डेटा। तीसरा देखिए 16 2/3 that is 1/6, 1/6 का मतलब 1:6, 6 और 1 7, 50, 300। तो यहां तक तो मुझे लगता नहीं कि तीन स्टार्टिंग के 3 नंबर ऐसे थे जो वेरी नोन टू you, काफी नोन थे, आप लोगों ने पढ़ भी रखे, कई बार डिस्कस भी हम लोग कर चुके हैं। तो पहले 3 नंबर्स मेरे को नहीं लगता कि बहुत मुश्किल थे। अच्छा, चौथे और पांचवा नंबर थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड था, जैसे ये है 18 3/4, आपको याद होगा 37.5 3/8, इसी का आधा होता है 18.75 3/16। नोट कर लो कि 37.5 का आधा ये 3/16, तो 3/16 मतलब 3 रेशियो 16, 16 और 3 19, मतलब 1 बराबर 50, 150, सिंपल था।
डी हो गया। अब ई वाला देखो, एफ वाला भी आसान है, 20%, 1/5, एफ वाला भी कर लो, 1:5 6 मतलब 200 1000। अब ये रह गया सिर्फ, तो 34 8/13, 34 8/13, 13 तिया 39, 13 चौको 52, 2 9 5 14, 442 8, 450। आपने कहा 450/13 परसेंटेज बटे में 100, 0 से 0, 5 9 जा 5 2 जा 9 रेशियो सिंपल। तो 26 और 9 35 दूनी 70, 20 180, 26 दूनी, बताओ भाई मैक्स टू मैक्स 2 मिनट, इसलिए मैंने आपको बोला था कि मैक्स टू मैक्स जाएगा बच्चों 2 मिनट। कमेंट सेक्शन में बताइए सर DI समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है। मैक्स टू मैक्स आपका गया 2 मिनट। अब 2 मिनट में आपका ये पूरा क्लियर हो गया, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, पेन पेपर आपने उठाया तुरंत ड्रॉ कर लिया। 2 मिनट से ज़्यादा समय नहीं लगेगा, आप मानिए मेरी बात, आसान है, मैं फिर कह रहा हूँ। एक बार कमेंट सेक्शन में बताओ सर इजी है बच्चों, डन। 700 वाला रिपीट कर दो। 700 वाले में देखिए क्या था, 34 8 बाई ये था, तो इसकी मल्टीप्लाई से करी फिर जोड़ा तो ये 450 अपॉन 13, तो परसेंटेज का मतलब अपॉन 100, 0 से 0 5 9 जा 5 2 जा, तो that is equal to 9/26। तो फीमेल मेल के रिस्पेक्ट में तो ये आपका क्लियर हो गया ना। आप क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन कितना हलवा हो जाएगा। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, मैं हट जा रहा हूँ साइड होके, आप स्क्रीनशॉट बड़े प्यार से ले लो। तो क्लियर हो गया, डन, ठीक है। अब पहला क्वेश्चन आप देखिए, उड़ाइए उड़ाइए पहला क्वेश्चन जल्दी शाबाश।
हो गया। अरे वाह। अब देखिए क्वेश्चन क्या है कि what is the difference between number of male employee working in C और डी टुगेदर। अब मेल वर्किंग सी और डी टुगेदर, तो भाई मेल ये रहा सी और डी टुगेदर, तो 8 और 3 1100। फीमेल वर्किंग ए और एफ, फीमेल वर्किंग ए और एफ, ए और एफ, 3 और 2 500, तो आंसर कितना हो गया 600, ऑप्शन डन। अगला देखिए, ये देखिए वो बाई मिस्टेक पेस्ट हो गया। देखो ये वाले ऑप्शन इसके थे मेरे ख्याल से, शायद वो गलती से पेस्ट हो गए सब जगह पे, कोई दिक्कत नहीं। चलिए बनाइए इस वाले को भी, चलो चलो शाबाश। और ये अब fast. 37% of male employee of D have post graduation degree and 40% of the rest have graduation degree और and rest have both graduation and 2 year experience. तो find the number of male employee in company D, graduate male employee. चलो let's see भाई, देखते हैं कितने लोग इसका आंसर कर पाते हैं। ट्राई करो, बहुत अच्छा खूबसूरत क्वेश्चन है। बस लेवल बच्चों आपका यही रहने वाला है, मैं फिर आपको बोलूँगा इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछे जाएंगे, आना नहीं है और आसान है, इजी है, थोड़ा सा प्रैक्टिस करना है और कुछ नहीं। देखिए आंसर आना स्टार्ट भी हो गया था। अब ध्यान से पढ़िए कि 37 of male employee of D है पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री। तो सबसे पहले आपने कहा कि डी में आपके पास मेल हैं कितने, सबसे पहले तो वही निकाल लेते हैं कि भाई डी में मेल हैं कितने। तो हम वापस गए, हमने कहा डी में 800 मेल है, तो हमने कहा सर डी में जो मेल है वो 800 मेल है, इसका 3/8, क्योंकि ये लिखा है ना 37 1/2 मेल है पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री, इन लोगों के पास पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री है, बचे 500 लोग। अब 500 लोग में क्या हुआ, 40% ऑफ the rest have, इनके पास 40% ऑफ the rest, 200 लोगों के पास कौन सी डिग्री है बच्चों, ग्रेजुएशन भी है, 2 ईयर एक्सपीरियंस भी है, ग्रेजुएशन 2 ईयर एक्सपीरियंस, ठीक है। और ये 3/8 मतलब 300 लोग हो गए, ठीक है बच्चों, इतना क्लियर है, 3/8 300 लोग। अब सवाल ने क्या पूछा कि find the number of graduate, तो ग्रेजुएट कौन होंगे भाई? देखो कॉमन सेंस यूज करना, क्या ये ग्रेजुएट होगा? यस। क्या ये ग्रेजुएट होगा? यस, वो तो ग्रेजुएशन है ही, और ये पोस्ट ग्रेजुएट है, मतलब ग्रेजुएट हो गए तो पोस्ट ग्रेजुएट बना, तो 3 और 2 500, ऑप्शन नहीं है, कोई बात नहीं। di कैसी लगी एक बार कमेंट सेक्शन पे जरूर बताना सर, इजी है। नेक्स्ट देखिए, आप खुद बना रहे होंगे, आपको एक कॉन्फिडेंस आ रहा होगा सर इजी है। देखिए रेशियो निकालना है, male working in all companies, female working in ACD। चलो अवश्य बनाओ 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 बनाओ, हो गया ना। अब देखिए total number of male all company, female ACD, male all निकालने, तो मेल ऑल जोड़ लो, 2 और 4 680, 6 और 3 980, 9 और 8 1780, 18 5 23 और 10 3300। तो मेल हो गए आपके 3300। फीमेल ACD 300 और 50 350, और ये 2 और 3 500 हो जाएगा। तो आंसर कितना हो गया? क्वेश्चन तो बहुत ओरल था ये, ऑप्शन इसके सही है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, ये वाला ठीक हो गया। चलिए बनाओ बनाओ शाबाश। 20 male employee left the company, new female join the company C, number of male female ratio निकाल, ठीक है। अरे वाह, अब फिर वही बात है, सी में कितने मेल और कितने फीमेल? तो आपने कहा सर सी के मेल और फीमेल, भाई देख लो एक बार, सी के मेल ये रहे 50 और 300, 50 फीमेल है, मेल 300 है, ठीक है, 350 लोग थे। अब सुनिए, 20 मेल लेफ्ट the company, तो 20 ने छोड़ दिया 280, और 20 new female join the company, 20 new female ने ज्वाइन कर लिया। तो सवाल कह रहा है कि फीमेल और मेल का रेशियो 1:4 ये रहा भाई, क्योंकि पहले फीमेल है और फिर आपके पास में मेल है, तो 1:4 not 4:1। तो 4:1 जो कर रहे हैं, मैं फिर से बोलूंगा ये गलत है बच्चों, एग्जाम में दोनों ऑप्शंस होते हैं, 1:4, 4:1, याद रखना। पूछा गया है पहले फीमेल और फिर मेल एम्प्लॉय, तो ये सीक्वेंस याद रखना। जल्दबाजी में आप ये कर देते हो 4:1, वो आता हुआ क्वेश्चन खराब हो गया, बेकार के नंबर कट गए। DI कैसी लगी, इजी थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क के लिए दे रहा हूं, इसका जवाब जब ये वीडियो ऑफ हो जाएगा ना बच्चों, तब आप कमेंट सेक्शन में डाल देना, ठीक है। चलिए अगला DI आपके सामने, थोड़ा सा लेवल इंक्रीज करते हैं, डबल एओ टाइप का। देखिए अब यहाँ पे डबल एओ में क्या होगा कि क्वेश्चन को स्ट्रेच किया जाएगा, क्वेश्चन की लैंग्वेज को खींचा जाएगा। जैसे इसको देखिए, कुछ नहीं है, बहुत सिंपल है। आपको क्या गिवन है, पढ़िए मेरे साथ। line graph में आपको number of washing machine sold by 4 company, LG, Samsung, Whirlpool और वीडियोकॉन। 4 कंपनी है हमारे पास जो क्या बेचती है, वॉशिंग मशीन बेचती है, जनवरी, फरवरी और मार्च में। अब देखिए तो LG की मशीन जनवरी का मतलब ये ब्लू कलर हो गया, ये हो गया जनवरी, और फरवरी का मतलब हो गया बच्चों ये फरवरी है, और ये मार्च बेसिकली कौन सा हो गया, ये मार्च, ठीक है। तो LG का निकल गया जनवरी फरवरी मार्च में कितना बेचा, सैमसंग का निकल जाएगा, वर्लपूल का निकल जाएगा, वीडियोकॉन का कुछ नहीं है, डेटा ऑलरेडी डिकोड है। हो सकता है किसी में परसेंटेज दे दे वो, लाइक 2 की वैल्यू 1 का परसेंटेज, आगे कराऊंगा। अब क्वेश्चंस बहुत ज्यादा इसमें क्या होंगे, खींच रखे होंगे। जिसका डेटा सरल है उसके क्वेश्चन थोड़े मुश्किल होंगे, और जिसके डेटा सिंपल है, आपको लग रहा है कि डिकोड करना है, वहां फिर क्वेश्चन से वो एग्जाम है थोड़ा कॉम्प्रोमाइज करेगा। जैसे इस क्वेश्चन में देखिए, पहला ही क्वेश्चन देखिए, difference between the number of washing machine sold by LG and Videocon. जनवरी में सेम है, washing machine sold by dash और डैश इन मार्च। बताइए, पहला ही क्वेश्चन देख रहे हो आप, खतरनाक टाइप का क्वेश्चन है। प्रॉपर रीडिंग करेंगे तो क्वेश्चन ये भी हलवा है। थोड़ा सा मैं ग्राफ ऊपर कर ले रहा हूं, ग्राफ एक बार नोट कर लो, मुझे लगता है ग्राफ काफी छोटा हो गया, एक बार ग्राफ नोट कर लो, ग्राफ नोट कर लो एक बार बच्चों, एक बार ग्राफ नोट कर लो, ठीक है। ग्राफ वरना दिखेगा नहीं, ग्राफ नोट कर लो एक बार।
हो गया बच्चों, एक बार हाँ कर दो, डन। ग्राफ सबने नोट कर लिया, एक बार बता दो। ठीक है, टेबल चाहो तो टेबल लिख लो, क्वेश्चन में फिर बोलूंगा, काफी कॉम्प्लिकेटेड नहीं होगा। डन हो गया सभी का एक बार। चलो अब पहला क्वेश्चन देखिए, अब ये रहा पहला क्वेश्चन बच्चों, कम क्लोज। पहला क्वेश्चन देखिए क्या कहना चाह रहा है कि difference between the number of washing machine sold by LG and LG और वीडियोकॉन जनवरी। अब देखिए आपने कहा जनवरी में LG कितना बेचा और वीडियोकॉन कितना बेचा, वही है LG और वीडियोकॉन जनवरी। अब आपने कहा जनवरी में जो LG है वो 1400 है सर, ठीक है सर, और वीडियोकॉन कितना है बच्चों जनवरी में, वीडियोकॉन सबसे आखिरी में है और 1200 ये रहा। तो इन दोनों का जो डिफरेंस है दादा वो 200 का है। अब वो कह रहा कि ये 200 का डिफरेंस किस किस में सेम है and these are the options. मैंने आपको बोला था ना कि अगर आप LIC AAO prepare करो थोड़े से क्वेश्चन खींच के आएंगे, थोड़े लेंथी क्वेश्चन हो सकते हैं। अब आपको चेक करना है इस same as washing machine sold by March. March में पहला ऑप्शन चेक करो, पहला ऑप्शन चेक करो, पहला ऑप्शन चेक किया आपने, मार्च में कौन कौन है, सैमसंग और वर्लपूल। तो सैमसंग और वर्लपूल क्या 200 आ रहा है, चेक कर लेते हैं। सैमसंग मार्च में, तो सैमसंग मार्च मतलब ग्रे कलर है, तो 1800 है, सैमसंग 1800। वर्लपूल कितना है बच्चों, ग्रे कलर है, ग्रे कलर बेसिकली ये सबसे नीचे हो गया 1400। तो ये साफ साफ दिखाई दे रहा है कि ये पॉसिबल नहीं है। दूसरा ऑप्शन ट्राई करते हैं, दूसरा ऑप्शन है LG Whirlpool, तो रिमूव कर दो भाई। दूसरा है LG Whirlpool, तो वर्लपूल तो अभी निकाल ही लिया था हमने, 1400 था, और LG देख लो 1000, वो भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं, चेक कर लो। सैमसंग और वीडियोकॉन, सैमसंग और वीडियोकॉन, सैमसंग मतलब हो गया 1800, वीडियोकॉन हो गया 1600, ये वाला मिल रहा है शायद, चेक करो, इसका डिफरेंस 200 आ रहा है शायद। LG और सैमसंग, LG के मार्च में हो गया 1000, सैमसंग के हो गए, ये भी नहीं है। तो बेसिकली कौन सा आंसर है, केवल थोड़े से आपको दिखाई दे रहा होगा कि क्वेश्चन थोड़े थोड़े खींच रखे हैं, तो जब आप lic aao करोगे तो आपको दिखेगा कि क्वेश्चन स्लाइटली खींच रखे हैं, ऑप्शंस इस तरीके से बन सकता है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है कौन सा नहीं है, या फिर और क्वेश्चन इस तरीके से परसेंटेज डाल के रेशियो डाल के वो खींच सकता है। ट्राई कीजिए इस वाले को, शाबाश, चलो चलो शाबाश। 25% of the Samsung washing machine, 40% Videocon washing machine जनवरी में रिप्लेस हो गए ड्यू टू सम इश्यू। थोड़ा सा बस आपको डेटा इसमें सॉल्व करना पड़ेगा। तो जो भी बच्चे इस बार AAO को प्रिपेयर कर रहे हैं, इजी है। चलो हो गया ना 280। अब देखिए 25% ऑफ सैमसंग मशीन और 40% जनवरी। अब जनवरी में देखो सबसे पहले सैमसंग, सैमसंग जनवरी में कौन सा है, ब्लू कलर, ये रहा 800, तो 800 का 25% that is 1/4 मतलब 200, तो 200 मशीन रिप्लेस हुई, plus 40% of Videocon, Videocon basically कितना है 1200, 1200 का 40% 12 चौको 48 ना, तो 12 चौको 48। तो इन दोनों का डिफरेंस पूछ रहा है वो, है ना, तो आपने कहा इन दोनों का डिफरेंस 280। एक नेक्स्ट देखते हैं आज ये average number of washing machine sold by Whirlpool in December. अब दिसंबर है आपके पास नहीं है, तो दिसंबर में एवरेज दे रखा है जनवरी फरवरी मिला के, तो जनवरी फरवरी दिसंबर निकल जाएगा, जल्दी से निकालिए।
कोई आंसर बच्चे किसी के पास? ठीक है। Average number of washing machine sold by Whirlpool in December, January, February, divide by 3, that is equal to 2000। तो आपने कहा 3 से मल्टीप्लाई करेंगे दिसंबर और जनवरी फरवरी की निकाल लो वर्लपूल। तो जनवरी में वर्लपूल कितना है बच्चों? 1600 है, ठीक है सर। और फरवरी में कितना है बच्चों? फरवरी बेसिकली आपका कौन सा है? Grey colour, sorry orange colour, 1800, और ये हो जाएगा 6000 बस। तो 18 और 16 34, 34 माइनस करेंगे, 10 में से 4 गया 6, 3600 आपके दिसंबर के आ गए, सॉरी 5 में से 3 गया 2, 2600 मेरा। डन बच्चों, क्लियर है सभी का आंसर 2600 था, I think so. बहुत बढ़िया, डन डन डन, ठीक है। नेक्स्ट अगला देखेंगे हो जाएगा, नेक्स्ट देखेंगे हो जाएगा। एक और DI जिसको मैं आपको घर के लिए देना चाहूंगा, आप इसको ट्राई करना, मैं इसको डिकोड कराने में हेल्प कर देता हूं। देखिए क्या कहना चाह रहा है कि read the following information carefully. Line graph में आपको शर्ट मैन्युफैक्चर है 3 कंपनी की, रेमंड, रॉन्ग और रोडिस्टर, ठीक है। तो रेमंड और रॉन्ग है ना और रोडिस्टर 4 साल में 10, 11, 12, 13। अब कुछ वैल्यू गिवन है और कुछ परसेंटेज है। फॉर एन एग्जाम्पल आप देखेंगे 2000 आपकी कौन सी है बच्चों, टोटल शर्ट हो गई, और ये आपकी हो गई रेमंड की 30%, यानी इसका 600 शर्ट आपकी कौन सी हो गई बताओ जरा, 600 कौन सी हो गई रॉन्ग की। तो ये आ गया 9 6 15, रोडिस्टर कितनी हो गई 500। एक बार ये बताइए सर क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? डन। ये वाला DI बच्चों सर ये क्लियर हो गया ना कि टोटल शर्ट्स जो मैन्युफैक्चर हुई वो आपके पास कितने भी बचे 2000, और आपने कहा सर इसमें रेमंड तो 900 है, 30% का मतलब 600 आपकी ये हो गई, तो 9 और 6 15 बची आपकी रोडिस्टर। इस पूरे को आप डिकोड करेंगे, इस पर क्वेश्चंस मैं आपको घर के लिए दे रहा हूं। This is the first question, आपको कमेंट सेक्शन पे सॉल्व करके मुझे सारे क्वेश्चन के आंसर देने, PDF Telegram पे डाल दूंगा थोड़ी देर में। डन। कैसा लगा बच्चों आपको आज का सेशन? बढ़िया। तो इस तरीके से line graph को हमने देखा। मैं आपको फिर बोलूंगा, line graph अगर पेपर में आ जाए तो सारे के सारे बच्चे एग्जाम में पूरे 5 नंबर लेकर आएंगे, एक क्वेश्चन भी आप नहीं छोड़ेंगे। डन। क्या काम करना है DI के लिए, प्रैक्टिस के लिए मैं फिर से बोलूंगा, देखिए bank exam को अगर सेलेक्ट करना है, आप चाहते हो इस बार नौकरी लेना, मैं फिर से बोलूंगा maths बहुत आसान है। आप maths को अपने 3 हिस्सों में डालिए। सबसे पहले आप डालिए स्पीड maths, ठीक है बच्चों। फिर आप डालिए इसको DI वाले सेगमेंट पे, और फिर आप डालिए बच्चों इसको अर्थमेटिक। आप सोच रहे होंगे सर इन तीनों के लिए मैं आप लोगों को PDF दे रहा हूँ क्वांट अपडेटर के नाम से, जिस पर मैं आप लोगों को तकरीबन 70 से 80 सवाल प्रैक्टिस करने के लिए डेली मिलता है। ये डेली PDF मिलता है आपको प्रैक्टिस करने के लिए, जिसमें तकरीबन 40, 15 और 15 क्वेश्चन ये रहते हैं। तो 70 प्लस क्वेश्चन से इसमें कोशिश करी जाती है कि डेली आपको मिले प्रैक्टिस करने के लिए। एक तो ये करना ही करना है। अभी हम देख रहे हैं कि जैसे मैं आपके साथ क्या कर रहा हूँ, 10 AM YouTube पर टॉपिक वाइज चल रहा है, 10 AM चल रहा है टॉपिक वाइज। तो जिस टॉपिक में आप कमजोर हो उस टॉपिक के बारे में बताइए, उस टॉपिक का डिस्कशन यूट्यूब पर करेंगे, उसके बेहतरीन सवालों को, जैसे आज हमने line graph देखा, तो जो DI आपकी बन रही है वो 3-4 सेगमेंट की है। टेबुलर की हो गई, आपने देखा लाइन हो गया, आपने देखा बार हो गया, आपने देखा पाई हो गया, आपने देखा केसलेट हो गया। तो ये सारे के सारे मैंने यूट्यूब पर सिखा रहा हूं मैं आपको, और उसके अलावा मैं आपको PDF दे रहा हूं कि आप प्रैक्टिस करो। आप यार अगर अभी भी आपको लग रहा है कि मेरा सिलेक्शन नहीं हो पा रहा है, आप स्वयं जिम्मेदार हो। फिर कह रहा हूं आप स्वयं जिम्मेदार हो। तो कल के लिए कौन सा टॉपिक आप अर्थमेटिक में देखिए, अर्थमेटिक में हमारे कितने टॉपिक हो चुके हैं एक बार कमेंट सेक्शन पे बताइए। कल आप क्या पढ़ना चाहते हैं। परसेंटेज हो चुका है, प्रॉफिट लॉस, डिस्काउंट हमने कर दिया, कंपाउंड इंटरेस्ट, ठीक है, उसके अलावा रेशियो। अब मुझे बताइए और टॉपिक कौन से चाहिए। पहले मैं कोशिश कर रहा हूँ वो टॉपिक जिन पर इंपॉर्टेंट है। CI का पार्ट 1 हो गया, पार्ट 2 रह रखा है अभी, तो पार्ट 2 जल्दी आएगा। CI का पार्ट 1, फिर रेशियो बताइए, टाइम एंड डिस्टेंस। तो कल एक काम करते हैं, स्पीड टाइम डिस्टेंस ये करें कल फिर। चलो तो कल बच्चों स्पीड टाइम एंड डिस्टेंस करते हैं, ठीक है, स्पीड टाइम एंड डिस्टेंस करते हैं, उसके बाद ट्रेन बोट मुझे समझ में डन। तो बस मेरा आपसे निवेदन ये, हर टॉपिक को अपने यहाँ पर रिकॉल करो और उन टॉपिक को रिकॉल करने के बाद इधर आपकी प्रैक्टिस चलनी चाहिए, बहुत जरूरी है। मैं फिर कहूँगा स्पीड maths के लिए मैं आपको डेली 40 क्वेश्चन दे रहा हूँ। मुझे लगता नहीं अगर कोई बच्चा ईमानदारी से डेली 40 क्वेश्चन कर रहा है तो एक महीने में तकरीबन अगर 25 दिन भी ये PDF आप कर रहे हो तो 1000 क्वेश्चन तो आपने ये कर लिया। आपको अंदाजा भी है इस चीज़ का? आपको अंदाजा है इस चीज़ का कि आप क्या कर रहे हो? सर आपको ना इस पूरी इंडस्ट्री में बैंकिंग आप तैयार कर रहे हो, आप 3 महीने बाद बोलोगे अरुण सर मेरा maths की वजह से सिलेक्शन हुआ है।
क्योंकि मैं maths इतना इजी बनाना चाहता हूँ, प्रैक्टिस के लिए कंटेंट, क्लास, एवरीथिंग। आज आपको पता है सबसे ज़्यादा बच्चा पेड क्लासेस में एक्सेस कर रहा है। एक ज़माना हुआ करता था जब हम देखते थे कि यूट्यूब पर बच्चा आ रहा है और बहुत कम बच्चा जो है वो पेड तक पहुंच पा रहा था। आज पेड को इतना अफोर्डेबल बना दिया गया है, पेड को इतना अफोर्डेबल बना दिया गया है कि अब मैक्सिमम बच्चा यहाँ आ चुका है। यहाँ मैक्सिमम बच्चा है, यहाँ मैक्सिमम बच्चा आ चुका है। और वो बच्चा अब चाहता है कि सर मैं यहीं पढ़ना चाहता हूँ। आप इसलिए देखेंगे कि यूट्यूब पे बच्चों देखना, आगे चल के ऐसा होगा यूट्यूब पे ऑडियंस देखने ही नहीं आएंगी। इतना अफोर्डेबल बना देंगे कि ऑडियंस यूट्यूब को बोलेगी ठीक है सर आप हमें केवल सिस्टमेटिक तरीके से, क्योंकि जब यहाँ बच्चा आता है ना 4 PM पे, तो 3 से 4 हजार बच्चा तो लाइव आता है पढ़ने। आप इमेजिन कीजिए 3 से 4 हजार बच्चे लाइव पढ़ने आते हैं सर। एक जमाना हुआ करता था कि यहाँ पे 3 से 4 हजार बच्चे लाइव आते थे और पेड में कन्वर्ट हो पाते थे 300, क्योंकि शायद वो अफोर्ड नहीं कर पा रहे थे 8,000 9,000। आज मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ वाला जो सेगमेंट है वो बिल्कुल कम हो गया। बच्चों को लगा यार 799 का सर क्या कोर्स होता है, हमें बाद में उसकी फिर फीस बढ़ानी पड़ी 999। आपने देखा होगा 999 में वो बैच मिल रहा है, बट बहुत बेहतरीन बैच है। आप बच्चों से एक बार, चलो एक बार अगर कोई है यहाँ पे, मेरे को लगता नहीं कि होगा, कोई 2-4 होंगे, एक बार जरा कमेंट सेक्शन में बताओ कोई है आप में से, एनीवन is there जो पढ़ता है मेरे साथ फाउंडेशन, बताइए एक बार सर, फीडबैक बता दीजिए आप। ओपन चैलेंज, रिपीटर्स की बात कर रहे हैं कुछ लोग, रिपीटर्स बैच, मैं सोच रहा हूं कि रिपीटर्स बैच को लॉन्च करूं और रिपीटर्स बैच में लॉन्च करूं rbi assistant. आप बताओ sir, repeater batch for RBI assistant कर दूं? क्यों repeater batch for RBI assistant? क्योंकि अपकमिंग एग्जाम वही है अब, तो मैं सोच रहा हूं कि repeater batch for RBI assistant कर लूं, है ना। लोग लिख रहे हैं ना, मतलब लोग लिख रहे हैं, लोगों के दिल आ रहे हैं बस, क्योंकि वो ना जो क्लास है ना बेसिकली वो क्लास नहीं है, वो इमोशंस है हमारे, वो दिल है हमारा। तो उसके लिए तो मतलब कमेंट नहीं लिखते बच्चे। अगर बच्चों से पूछो ना कि maths फाउंडेशन का फीडबैक क्या है, बच्चे बोलते नहीं है, वो सिर्फ बस एक ही बात बोलते हैं। जैसे मैं क्लास वगैरह लेता हूँ, मैं कहा फाउंडेशन का फीडबैक क्या है, बोले सर फीडबैक ये है बस, फीडबैक नहीं है सर, बस फीडबैक ये है, शब्द नहीं है बोला, बस एक। देखो मैंने कहा ना फाउंडेशन, maths फाउंडेशन का कोई फीडबैक पूछे, कुछ नहीं है सर, बस एक फीडबैक ही है।
और वो फीडबैक ही नहीं है सर। मकसद मैंने फिर यही बोला है, इस साल मैक्सिमम सिलेक्शंस देने का मकसद है। आप लोगों के लिए रिपीटर बैच लॉन्च कर दूंगा मैं जल्दी ही, ठीक है बच्चों। रिपीटर बैच rbi assistant के लिए लॉन्च कर दूंगा, ठीक है सर। तो रिपीटर बैच लॉन्च करूंगा केवल rbi assistant के लिए। आप कमेंट सेक्शन में बताना ये सही है। बाकी यूट्यूब पर मैं आपसे बोलना चाहता हूं फिर से, आप किसी टॉपिक में लैक कर रहे हो, आप मुझे बताइए कि सर मैं इस टॉपिक में लैक कर रहा हूँ, ये टॉपिक आप स्टार्ट कर दीजिए। तो कल टाइम एंड डिस्टेंस मिलेंगे, ठीक है बच्चों। चलो thank you so much, ख्याल रखिए अपना, खुश रहिए। और मैं अक्सर बोलता हूँ, जब पढ़ने का मन ना करे, आप मोटिवेशन की जगह अपने माँ बाप की तस्वीर देख लीजिए, उनका चेहरा देख लीजिए, जीवन में उससे बड़ा मोटिवेशन कोई नहीं है। गलत तो नहीं कह रहा हूँ? Thank you so much, good bye, जय हिंद साथियों, all the best, thank you, कल मिलते हैं।